आप सब जैसे हैं फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए बहुत सुन्दर स्वेटर की डिजाइन लेके आई हूँ इसका फुल टर्टोरियल फुल मेजर्मेंट के साथ इस स्वेटर को मैं बताऊंगे ये एक रुपेस्टिड वीडियो है ये पूनम बर्मा मैं मेरी को इसके लिए ये फ९ह मैं बउरी डिजाइन और पेपर पिक की ग्राप वाली डिजाइन स्टेप बाई स्टेप आगे बताऊंगे मैं ये दो पार्ट में स्वेटर की डिजाइन को मैं को सवरीबोलना चालती हूं वीडियो लेट हो जाने के वैसे काफी समय से मेरी थेक न में करकायों। आप कलर का हिए हमारा बॉॉॉडर की डिजाइन हैं। तो हम रिल इनियों स थिन ाप बॉॉौ। स्वाइन तरह के साथ ऑप यह कहा है। तो हमारा बॉॉॡर शुरीय ही तरह का बॉॉ। निया मत डीक होकि एप बॉॉ थिन . यह उस तरह से नहीं है और बहुत ही अच्छा लगता है आप कोई भी कलर कॉमिनेशन के साथ इसको बना सकती है मैंने इसमें पिंक और ग्रे कलर का कॉमिनेशन लिया है देखिए फ्रेंट्स आज मैं आपको यह डिजाइन यह बॉर्डर की डिजाइन में किस तरह से बनानी है यह मैं बताती हूँ देखिए यह हमारा आगे का पड़ता है और मैंने इसका और पार्ट मैंने इसके तयार कर लिए है यह आगे के पड़ते में मैंने इसमें यह नीचे बॉर्डर में इट टिफंदे डाले हैं आपको काउंट करके बताती हूं मैं डबल डबल करके काउंट करूंगी एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारा, बारा, तेरा, जोदा, बंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस, बीस, एकिस, बाइस, देश, चोविस, बच्चिच, चोविस, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, यह अंटे वाला बंदा, यह 49, वह यह 40 ही, पीछे अंटे वाले फंदे, इनका में दोपाई करूंगी, यह 40 है, हमारे इसमें 40 मतलब 80 फंदे हैं, अब इसका बार्डर बनाएंगे हम फ्रेंट्स, जो हमारे यह दूसरा वाला कलर है, इस कलर नौर्मल यह द़ने फंदे बारें जैतर लिए हमें, इपरने बîneरें फंदे लिएते शाख है, अपनी रखी आप के बिंयदेगे, मेरे फंदे छे, यह दूसरे से वाल में, यह 50 पाए है, अब आपकर दूसरे खेंगे, कि अजिसने सबस्ते हैं टो कि ए दोह को परुत पराणाई कि ऐस पिरेशलर है और बैस्ट वूल सॉविरका तरीकह तरीका है मैं मुग तौह मुञ कर आरे पहल कर हैं लीजिए एंगे उपर फर जिसलिक है। नोट लगा लेजिए एक पहला पंदह इसे जाएगा, नोर्मल जैसे हम बॉडर होंते हैं, इस तरह हैं इस तरह हैं, यह हम पनक कलर से बनाएंगे, पिंक वाला फंदा हमारा सीधा आएगा जो ग्रे कलर वाला फंदा हमारा उल्टा आएगा फिर हम पिछे कर देंगे अब हम पिंक कलर से पुलेंगे दागे को मैं साथ की साथ आगे पीछे करते हुए चलना है नहीं तो फिर आगे अंटा सा दिखेगा इसमें फिर हम इसको आगे करेंगे फिर एक फंदा हम पुंटा पुनेंगे इसी तरह से अब इसको पकड़के इस तरह से पिंक कलर से पुनेंगे फिर दागा हम आगे एक फंदा हम उटाप रहेंगे ग्रेय कलर से इसी तरह से यह हम उनते जाएंगे अपना बाउडर हमें यह सीधी वाली सलाई हमारी फर्स्ट रू इसको हम इसी तरह से कॉंप्लेट कर लेंगे इसी तरह से इसको चुनाते जाएंगे जो हमारा बेसिक कलर है इसे हम सीधा बला फंदा बनेंगे इस से भूर प्रोर मैं अब आपको है उल्ट से आप रूमयों, इसी तरह से आप रहसे आप पूरी आपनी फूर्स भ्रो Canó मैं आपको पूरे दिखातों पूरी खुरी होुआ दो बाई करेंगे इस तरह यह भूरir को भी Shan यह मैंने जुरू कम्प्रेट कर लिए है यह में इसको यह की बनाँगी तोकि यह अन्टे वाला बनाँगी यह हमारी सीधी सलाई फर्स्ट डू कम्प्रेट हो गई है बॉडर वली यह हमारी सेकंड रो है कनल्टी साइट से यह हमारी कस तरह से बंड़ने है यह बताती को आपको यह जिस तरह से फंड़ mother इंख रहा है उल्ट इंख वाला Cand staat अजिक्त है roku यह पर्सट कंद है यह हम उल्ट ही मनेंगी पर्सदिशिट जितने भी हमारी सलाई आएगे बैक साइड वाली उलती सलाई आजाओं भी आएगे पो में इसी तरह से जिस कलर का फंदा उसी कलर से मा उलते ही बुना है इसी तरह से यह आपको जितना भी बड़ा बनाना है स्वेटर का आप बना लेजिए इसी तरह से यह पूरी रूप कंप्लेट करते जाएंगे मैं आपको यह पूरा बाटर करने के बाद फिर दिखाती हूं इस तरह से यह बन जाता है देखे फ्रेंड्स यह हमारा बॉर्डर बुन गया है अभी पूरा नहीं हुआ है इसमें दो सलाईया इनकंप्लीट है यह बारे सलाईया होई है टोटल हमें जौदे सलाईया करनी है अब मैं एक बार फिर आपके सामने यह रिपीट कर रही हूं इसलिए आपको अच्छे से अब याद रहे और बनाने में आसाली रहे इखे है जो हमेरा यह सीधा पंदा है कि इसको मैं सीधा बनना है पिंक कलर से और यह जो मारा एक गरे कलर वाला पंदा है इसको हम उटाओ इसी तरह से हमें ये अपनी रोग कम्प्लीट हो जम दागा आगे करेंगे इसको और उटाओंगे ये तो कलर के अपने सिंगल कलर के बोरडर काफी सारे देखे होंगे डबल कलर में बहुत कम देख आँ ए बोड़र और गल्स के उपर तो यह सारी चीज़ें बहुत ही सुन्दर लगती है अफ़ेंगे सब्सक्राइद के इससे तरह से वह अच्छा साभाणा सकती है जिस तरह से आपकी चोईज हो, आप उसमें कुछ भी कर सकती हैं, उसका लोग सुंदर ही आता है, खासकर हैंडमेट स्वेटर्स का तो बहुत ही ज़्यादा क्रेज हो गया इस समय, तो बच्चों को और सब को पहनने में भी बहुत अच्छे रखते हैं, और जो बनाते हैं उन इस तरह से टाइट से पकड़के, फिर इस तरह से, अब हम इन वालियो इस वाले पिंक वाले दावी पूंकि हमें ग्रेज से पुलना है, पिंक वाले को टाइट कर लेंगे, इसी तरह से, करते चलिए तब फंदे सारे एक जैसे आएंगे, डीलार और टाइट नहीं आएगा तरह तरह से, विए, इसी तरह से मैं अब के लिए डिफरेंगे, डिफरेंट डिजाइन और आदियाज, आप से एक बात और शेयर करनी थी मैं एक नया चैनल स्टार्ट करने वाली हूँ उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूगी उस चैनल का लिए खाने निटिंग एंड क्रोचाइट टुटोरियल क्लासिस उस चैनल पर में तॉटोरियल इडाला करूंगी दिजाइन्स की बार्डर्डर्स डिजएन्स जो भी आपके कुष्यन उनके डालक प्रम्वाजन दिजाइन वन तिम्हें होने सब्सक्रित इडार। यूज नहीं आते हैं तो नहीं चैनल स्टार्ट किया है आपके साथ मैं उसमें आप अपना सपोर्ट बनाई रखिए उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए अगर और अपना इसी तरह से अपना साथ मेरे साथ बनाई रखिए मैं आपके लिए अच्छे अच्छे और डिफरेंट डिफरेंट आइडिया वीडियो लेकर आती रहूं लिंक आपको मैं दे दूँगी प्लीज अपना सपोर्ट बनाई रखिए मेरे साथ इसी तरह से हम इसको कम्प्लेट कर लेंगे ये सलाई में पूरी करने के बाल तो फिर आप उसे मिलती है देखिए फ्रेंट यह हमारी सीदी सलाई कम्प्लेट हो गई अब हम उल्टी सलाई यह हमारी तेरे सलाई यह हमारी नास्टी सलाई चौदा सलाई है कि हमेरे टो टल बॉडर में यह जो फंदा रखिए अपने ग्रेट को प्लेट कर दो गई अचार अचार जासा कि मैंने पहले बताया था अमे यह दो पीछे दी इस अल्टी साइट से दोनों फंदे में इस तरह ऐसे दागे को एक दागे को अपने अउटे से दबाते हुए उसरे दागे से इस तरह ऐसे बनने से दागा डीलानी होता है कोई फंदा डीला या पिटाइप नहीं होगा एक जैसे आएंगे सारे फंदे पिंक और ग्रीय का कॉमिलेशन बहुत सुंदा लगता है इसी तरह ऐसे प्रुमिलेशन बहुत सलेशन एक प्रुटाइब प्रुटाइब प्रुमिलेशन लगता है झाल झाल लुटी शाय के घृट सराय कॉम्प्रिट हो गई यह इस इडी साइट से इस तरह से देखेगा यह और यची शाइट से इस तरह साइगा इस में हमारे एक्टी पंदे थे असी पंदे थे अब इसमें कॉण्स फंदे बढ़ाएंगे तिक्सार अब यह बालर हो गया है ओधूर हिजिए डशंद डीजाइन डालेंगे यह किस तरह से डालेंगे हम भी हे यह इजिख जख वाली डीजाइन डालेंगे इसमें स्टार्डर हो एक फद्वाले सम्सिद बढहे पर ऩ ciudज मलदल行एंगे बढ़ा देंगे पिंक वाले धागे को इधर ही छोड़ देंगे अब हमें खाले ग्रेय यूज करना है दो सलाई हूं हम सीदी सीदी बढ़ते जाएंगे इसमें हमारे 80 फंदे थे मैं पांच फंदे वर बढ़ा हूंगे इसमें आप अंदाजे से या फंदों को डिवाइट करके में बढ़ा सकती है मैं ऐसे ही अंदाजे से बढ़ाऊंगे इसमें पांच फंदे जिह हम नीचे वाला फंदा उठाएंगे इस तरह से और इसको इसको उपर अटेंगे और हम इसको बुल लेंगे यह हमारा एक फंदा बढ़ इस तरह से बढ़ाने से जाली वाली और कुछ भी पता नहीं परती है कि आपने किस किस साइट खंदे बढ़ाई है एक जैसा हाता है पुरा ये दू रंग की डिजाइन डालने में ये बहुत जंजट रहता है मुनलस्ती होता है ये वमारा एक खंदा बढ़ाता है अब यह में दूसरा खंदा बढ़ाएंगे इस तरह से ये वमारे दो खंदे बढ़ाएंगे नर्मली जैसे हम सीधी शलाई बंते हैं उसी तरह से हमां बंते में जाने है और पब्रीट करने हैं इस अपने पर यह नो नंबर की सलाईयों से बनाई हूं बोडर भी मैंने नो नंबर की सलाईयों से ही बनाई है कि दो रंग का बॉर्डर था इस वहाई से फिर मैंने इस पर 10 नंबर की सलाहिया नहीं लगाई दी आप अपने असाब से देख लिए जिए अब मैं थोड़े बच्चों के स्वाटर में थोड़े एक्स्टा फंदे डालती हूं थोड़े ज्यादा फंदे डालती हूं कि बच् कोई तो थोड़े डाला पैनता है इस बैसे मैं थोड़े डाला बना रहे हैं कि स्वाट है कि दू फंदे भड़ गहते बातों मैं मैं बीच में फंदाही पढ़ाना भूल गही हूं थोट बढ़ गए थे यह हमारा तीसरा फंदा है तीन फंदे बढ़ चोगे हमारे अब हम यह चौता फंदा बढ़ाएंगे पंदे बढ़ाने उते तो फंदों को डिवाइड करके इसे बढ़ाती है मैं इसलिया मैंने कई भी बढ़ा लिया है यदि आपको कोई तरीखा भूअब बढ़ा ने कदा आप अपने तरीखें बढ़ा सकती है बजाओं पैस्टे तरीका रहता है, फंदों को ड्वाइट करके बढ़ाना से एक एक अलग अलग जगें बढ़ते हैं, एक साथ नहीं बढ़ते हैं, इस तरह से ही यह उमारी सलाई कम्प्रेट होगा है, अब हम आल्टी सलाई पर आगें, यह हमारे फंदे भी बढ़ गएं, और यह हमारे नीचे की बेस होगी बने है डिजाइन की, फिर हम जिग जग वाली डिजाइन इस पर स्टार्ट करेंगे मैं बहुत सरल तरीके से एजीवे में बता रही है बनाना अधर चीज को यदि आपको कुछ सम्मेजमेन आए तो आप में को कमेंट करके पूल सकते हैं मैं आपके कोशन्स की आंसर दूनी फ्रेंट्स और यदि आपको कुछ और भी डिजाइन वगड़ा आपको डालनी है तो मैं जो अपना नया चैनल स्टार्ट करने वाली हूं इस पे इमेंट डाला करूंगी है डिजाइन मेरा दूसरा चैनल स्टार्ट करने का एक और वो है इस वैसे मैं स्टार्ट कर रही हूं क्योंकि मेरा इस चैनल पर बोट्स टाइम कंप्लीट ही हो रहा है इस वैसे मैं अपना चैनल स्टार्ट करें हुशा वाला आप अपना सपोर्ट बनाए रखे फ्रेंड्स मैं आपके लिए इसी तरह से अच्छी अच्छी और डिफ्रेंट डिजाइन और वीडियो लेके आती रूँगी और इस चैनल पर बहुत खिच्छी सी भी कगई है स्टुड की थोडी लॉन वीडियो पहुत ज्यादा लॉन वीडियू को सब्सकारें हैं अवे सब्सक्रार करें आप बनाने का पनार है मैं उस पन्सक्राइब टृत्स की दॉट बलिफ्रेंट keywords प्रणुण फूघ्ट व साथ है हमारी हिमत और भग जाती है हर चीज को करने के लिए आप अतने सपोर्ट इसी तरह से बनाए रहे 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 प्रेंट्स यह हमारी एक सीधी और एक उल्टी दो रूप कंप्लेट होड़ी है अब हम इस पर जिग जैग वाली डिजाइन स्टार्ट करेंगे देगे फ्रेंट्स अब हम यह जिग जैग वाली डिजाइन बनाएंगे इसमें यह नीचे मैंने इसमें यह दो प्लेंस लाइयां किए इसी पर आप अपने बढ़ाईएगा मैंने यह फंदे बढ़ा लिए अब किस तरह से उनाएंगे यह मैं आपको बतात इसमें देखिए एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नौ फंदे हैं यह नौ फंदे हम गरे कलर से बनाएंगे यह हमारा जो दूसरा बला दागा है इसको हम साथ लेते हुँ चलेंगे इस तरह से इससे ही इसमें जोल सी नहीं आती है टाइट टाइट दागा नहीं होगा यह हमारे चार पंदे हो गए हैं पांच छे साथ आठ यह नौ यह मारे नौ पंदे हो गए हैं अब हम एक पंदा पिंग कलर से बनाएंगे इसी तरह से अब हम आगे थोड़ा सा दीला छोड़ियेगा दागे को जिससे यह टाइट नहीं हो साथ इस तरह से यह फिर हम नौ पंदे गरे कलर से बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ फिर है एक पिंग कलर से फिर नौ पंदे गरे कलर से दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ इसी तरह से यह हम अपने पूरी सलाई कम्प्रीट करेंगे चार पांच छे साथ आठ नौ आप इस वाली डिजाइन को अपने किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती है बच्चों के में बहुत ही सुन्दर लगती है इसी तरह से आप इसको किसी भी स्वेटर में फुल में डाल सकती है इसी तरह से बीच में कुछ प्रेन करके फिर यह जिक जैक वाली डिजाइन डाल दी पांच, छे, साथ, आट, नुँँ एक, लो, तीन, चार, पना, छे, साथ, आट, नुँँ एक, लो, तीन, चार, पना, चे, साथ, आट, नुँँ एक, वसह नुँ, यह अट, नुँ एक, रहले लाजट में फंदे बचे हैं इनको हम सबको ग्रे कलर से पूल लेंगए यह उमारे पांच फंदे बचे हैं अभी हमारी डिजाइन की यह सेकिंड रो है वैसे ही एक वाल पार्ब यह बचता प्लत के फार्ट रो मौंटे यह जो हमारा एक पंदा पिंग था अब इसके बगल वाला पंदा भी हम पिंग करेंगे एक से अब हमारे तीन फंद हो जाएंगे एक दुण और इसके इधर भगल वाला पिंग तरह तैने और हमारे पाते ही एक से रिदे चल कमेंदा पूंद ही नह रेखांव पॉल इसके became पिंगदा पर पर हम पनाएं है और भी हमारे तरह को पिंग यह सीधिती पंदा हो एक से चौन इसधार जाएगे हमारे साथ पंदे ह और ये वाला फंदा भी हम पिंग बुल लेंगे ये जो मारा बीच का फंदा ये भी ऐसे करके मारे ये तीन फंदे पिंग कलर से बहेंगे फिर हम साथ फंदे ग्रे बुनेंगे दो तीन चार पाच छे साथ फिर हम तीन फंदे पिंग बनेंगे एक पिंग से पहले वाला पिंग और एक पिंग के बाद वाला पिंग ये आपको याद रखना एक दो तीन चार पाच छे साथ दो तीन चार पाच चे साथ दो तीन चार पाच जो तीन चार पाच चे साथ दो तीन चार पाच जो तीन चार पाच चे साथ तीन चार पाच जो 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 तीन चार पाच बोग ती चाहर पर चे साथ बोगी ओनार बोगल अदाव और बेंगे जी ओनार बोलग अदान देंगे ये ओनार बोगे बार इस्तरसे एक एक पंदा साइड में से इसी तरह से इंठे आपनेंड इससे तेंने जो तीन ऑंगे तें से वह सी नहीं पर जाएंगे इसने थी और हो जाएंगे आपनिों 5 हो सब्ते के 5 मिपांच मितली थी सब्सक्राइब सब्सकुति ऑब ब्राद बगर सधीं बगल वाला भी हम पिंक भुनाएंगे अब वंच फंदे ग्रेवाइगे एक दो, ती, चार, पाच्च यह जो मारा गरे बच्छा इसको इसमेम नहीं एक दो, ती, चार, पाच्च एक, दो, ती, चार, पाच्च अब यह हमारे दो, पाच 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 ग्रेवी और पिंध्रेवी अब पाच पाच काउंट करके इनको बोलते चले राएगा इसी तरह से यह झाल, गज।, पाच पाचक पाच पाच पाचा हुह पाच्वी झाल, बाच पाचु एक श्रॉश्या से तरहुजिँजग एक, डो, टूँ व साइच, एक, OMEचच, एक, डो दो, टुान चार चार दो ति चार वाच्च ये को दो ती चार याच्च दो ती चार वाच्च इड तर दिट आप आपचा आप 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 मैं आप टी आप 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 को आप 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 यह प्लास्ट पंदे हो चाहें इन सबको ग्रेव बने अब यह अब हमारी 6 से सलाई गए 1 2 3 4 5 6 अब यह जो पांच पंदे अमने पिंक बनेते अब यह अमारे 7 फंदे हो जाएंगे और यह अब हमारे ग्रेवाले 3 फंदे हो जाएंगे इधर की साइड बढ़ते जाएंगे बंदे अधर की साइड पंदे इस तरह से हमारी जिग जग वाली डिजाइन बन जाएंगे एक 2 3 4 5 6 7 यह साथ हो जाएंगे पिंक वाले बंदे अब हम ग्रेवाले 3 फंदे बनेंगे एक 2 3 4 5 6 7 ुंटे इस सलाई पे यह हमारे तीना के रिए च्वटका पंदे हमारे हम एक पंद का एजएंगे बनेंगे आए ग्रेवाले बनें पिंक और बने अब हमारे लिए एक पंद। ich起來 in तेन यह हमारे साथ हो एक दो तेन चार वाँ छे शाट इसी तरह से आपको यह थोड़ा पहार सा या फिर आप जिक चाक पोल लीजिए यह थोड़ा बड़ा बनाना है तो आप चादा फंद हो पाई बना सकते हैं तो आपको और नमर में फंदे लेने होंगे इसको बनाने के लिए तेरा फंदरा इस तरह से ग्यारा नो साथ पूसे कहाएं कि यह अच्छी तरह से आता है फिर फंदे हमारे आपस में अच्छी से डिवाइड हो जाते हैं अच्छी तरह से ले यह ले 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 अच्छी अच्छी आपस्छी हो जवदे ले जगर ले बना सकते हैं बस कभी ग्रेवाले ज्यादा हो जाएंगे कभी पिंक वाल हो जाती है यह वह मुरी सेबिन्थ रोगा है यह रिट रोगा सेबिन्म बारी सेबिन्म क कणून में प्लाइ जाएंगे लेकिंद यह जाएंगे लन्मपरियुन ठीज रोगा प्लीम कीम बारी बारी बार कर दोगे जाएंगे ग्रेवला दो रॉकिवलété हो यह बारे नोगी में दो, तीन, चार, ताच, छे, साथ, आठ, ना, यह बंदाक्ट, एक, तीन, चार, आठ, चे, तीन, चार, दड़ी, साथ, आठ, एक, तीन, चार, आठ, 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 जार, िन, चे, साथ, आठ, आठ, ढहे, इक बो इड़ि चार पार रहा है जड़िक चार पार चार रहा है ě ज talking जिएाँ टी लूगं इङ माँ इजाँ माँ ज की साख़ रमादु 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8 सब्सक्राइब यहारा लास्ट का लखन दा लिए लिए कि प्रदे में ऊपर थोड़ा सा प्लेन बनने के बाद उसका फुल ट्रटोरियल बनाऊंगी आपको ग्राप भी दखाऊंगी पैपर पिक का ग्राप से मैं डिजाइन डालूंगी पैपर पिक की यह एक मैम की रप्वेस्ट दी उनके बना रही हूं है यह वीडियो इसको प्लेन करेंगे आपको यह प्लेन करके दिखाते हूं अब हम इनके लिए उनको इधर ही छोग लेंगे अब हम पिंक कलर के सारे पंद्य अपने अपने इसको हाथ से दबाते हुए कि टीला छोड़ने पर इपंद्य ठीला हो जाता है और इसको थोटे से टाइट करके आपकर लीजिए इस ट्रेटर का दो पार्टों में मैं इसको डालूंगी जो मैं पैपर पिक की ग्राप वाली डिजाइन डालूंगी इसको मैं अलग बोस्ट करूंगी और इस टाइट मैं इस टरह से मैं इन डालूंगी यह डिजाइन किस तरह से मैं मुट्टी की कटिंग किया एक पार्ट में मैं सारा वीडियो शाना के डालूंगी एसी तरह से हम यह पुरी सले अपनी कंप्लेट कर लेंगう आपको मेरा वीडियो अच्छा ना गए मेरा बताने का तरीखा वीडियो शाटर्स के रिजाइड आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नी किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़े करेंड्स मैं इसी तरह ऐसे अच्छी अच्छी शड्र के डिसाइन लेकर आती रहोंगे मेरा उदेश आपको कुछ नया और अच्छा सिखाने का रहता है आपको सेम डिजाइन तो काफी सारी मिल गाएंगी देखने के लिए पर मैं कुछ अटके आपके लिए डिजाइन लाना चाहती हूँ सब का अपना तरीका होता है हर चीज को बताने का बनाने का इस तरह सेम को पुरा करें का लिए करियो को अपनाले हो नदी को अपनाले है की अवरा दी आफी है अब हम इसको एक साइड में रख देते हैं, क्योंकि अब मैं इसको साधा बुनुगी और फिर ग्राप वाली डिजाइन डालूगी, मैं आगे सब बताती हूं, अब आगे हम इसको किस तरह से बनाएंगे, देखिए ये पीछे का पाट है, ये तयार हो गया है, पीछे का पाट ये यहां से, ये इसमें मूटे की कटिंग की हुई है यहां से, इतना ये प्लेन बना जाएगा, आगे का पाट, ये मूटे की कटिंग होगी यहां से, इसमें पेपर पिक की डिजाइन डालूगी, मैं इस वाले पार्ट में, तब मैं आपको यहाली कटिंग करना बताती हू किस तरह से करनी हमें यह कटिंग यह एक आस्तिन भी राडी होगी है इसकी इस तरह से जैसे हमने पड़े में कटिंग किये हैं यह सेम आस्तिन में भी कटिंग करेंगे सेम कटिंग होती है पड़ों में और आस्तिन में फिर इन सब को में एक सा जोइंट कर देते हैं कि यह वाल यास्तिर हमारी कटिंग के निये तियार होगी है हां तब मैंने बना लिया है प्लें प्लें बुर लिया तर जिस तरह से आप बुनते हैं इसमें मैंने फंदे आपको काउंट करके बताती हूं कितने ढाली हूं है जिस पहले हूं है इसमें मैंने पैतालिस फंदे ढाले हूं हैं और पाच फंदे मैंने ऊपर बढ़ाएं इसमें टूटल ये पचास फंदे हैं फिर ये डिजाइन के साथ मैंने इसमें ये पाच फंदे बढ़ाएं जिस तरह से आपको जितने भी फंदे अपने आपको कर लेने हैं उसके बाद हम उटे के गटिंग करेंगे जब तक आपको जितने भी जैसे कम पंदे हैं तो थोड़ा जल्दी बढ़ा सकते हैं जितने फंदे हमें चाहिए आस्तीन में उतने फंदे हम कर लेते हैं फिर उसके बाद हम इसकी कटिंग करते हैं किस तरह से कटिंग करेंगे यदा आपको पथाती है प्रोड़ें